Hello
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 everyone,
everyone,
everyone, welcome
welcome
welcome to our
to our
to our
JEE
JEE pe Jeet
JEE pe Jeet series.
pe Jeet series.
series.
और आज हम डिस्कस करने वाले हैं अपने JEE main and JEE advance को। तो यहाँ पे हम इसकी समझेंगे पूरी की पूरी कहानी। That means हमें यहाँ पता चलेगा कि क्या है पैटर्न अपने क्वेश्चन पेपर का, किस तरह से है मार्किंग स्कीम और क्या-क्या है सिलेबस।
चलिए सबसे पहले JEE Mains के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो एग्ज़ाम है वो थ्री आवर्स का आपका होता है और इसमें आपसे टोटल 90 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें हर एक सब्जेक्ट Physics, Chemistry और मैथमेटिक्स तीनों से 30-30 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें आपको सिर्फ 25 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट करने हैं। तो 5 क्वेश्चंस की आपके पास चॉइस रहती है। तो यहाँ पर टोटल 75 क्वेश्चंस आपको करने हैं, जो हर एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है। तो टोटल आपका बनता है 300 मार्क्स का पेपर। तो यहाँ पर हम सेक्शन वाइज बात कर लेते हैं कि हर एक सब्जेक्ट कैसे डिवाइडेड है। तो यहाँ पर जो Physics है, Chemistry है और Maths है, तो हर एक सब्जेक्ट में ऐसा होता है कि सेक्शन ए और सेक्शन बी होते हैं। तो सेक्शन ए के अंदर 20 एमसीक्यूज होते हैं, मींस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, जो सभी के सभी कंपलसरी होते हैं। हर एक क्वेश्चन 20 इंटू फोर मीन्स 4 मार्क्स का है, तो टोटल 80 मार्क्स के आपके एमसीक्यूज बनते हैं। इसमें आप कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं कर सकते, सभी कंपलसरी है। और सेक्शन बी के अंदर 10 क्वेश्चंस होते हैं जो न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से आपको सिर्फ 5 क्वेश्चंस ही करने हैं, मीन्स आप 5 क्वेश्चंस स्किप कर सकते हैं, है ना बढ़िया बात। तो यहाँ पर 5 इंटू फोर आपके 20 मार्क्स बनते हैं। तो total section A section B 80 plus 20 100 marks का एक सब्जेक्ट बनता है। सिमिलरली Chemistry और मैथमेटिक्स, तो टोटल 300 का आपका पेपर हुआ। अब यहाँ पर यह भी जानने की ज़रूरत है कि हर एक जो क्वेश्चन है वो उसके मार्क्स कैसे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। तो जैसे मैंने बताया, हर एक करेक्ट क्वेश्चन के आंसर पे आपको प्लस फोर मिलता है, लेकिन अगर आपने गलती से भी रॉन्ग आंसर सेलेक्ट कर लिया तो आपका माइनस वन हो जाएगा, और माइनस वन होने के कारण आपके मार्क्स और भी कम हो जाएंगे। तो जब आप बिल्कुल श्योर हो कि इसका आंसर बिल्कुल सही है तभी उसको करेक्ट करें। और यहाँ पर अगर आप कोई भी आंसर नहीं करते हैं तो आपको जीरो मार्क्स मिलता है, जो ऑटोमेटिकली अंडरस्टूड है। ये सब था JEE Mains के बारे में। अब आपको जेईई एडवांस के बारे में सोनाली मैम बताएंगे।
तो सारे बच्चों हो जाओ रेडी, अब हम अपने कमर की पेटी बांधने वाले हैं और उड़ान भरने वाले हैं जेईई एडवांस की तरफ, राइट। तो अब सबसे पहले ये याद रखना कि JEE Mains नहीं किया तो एडवांस नहीं कर पाओगे, क्योंकि हमारे पास है कट ऑफ। तो JEE Mains को क्लियर करना ही पड़ेगा and you have to cross, you have to just get minimum cut off marks. और अगर मैं मार्क्स की बात करूँ तो यहाँ पे अपने पास जनरल कैटेगरी के लिए ऑलमोस्ट 90 मार्क्स है। इट इज़ नॉट फिक्स्ड, ये वेरी होता रहता है, तो ऑलमोस्ट 90 मार्क्स है।
एंड then अपने पास ओबीसी कैटेगरी के लिए 70 मार्क्स, देन अपने पास एससी कैटेगरी के लिए है 45 मार्क्स एंड एसटी के लिए यहाँ पे है 30 मार्क्स। तो ये एग्जैक्ट नहीं है, ये एक अप्रॉक्स आइडिया है, इससे ऑफ कोर्स आपको ज़्यादा ही मार्क्स लाने हैं, राइट। तो अपनी पूरी तैयारी होगी कि इससे ज़्यादा मार्क्स लाएँ हम, और अगर आप ये कट ऑफ लाते हो then you are eligible for JEE advance. But हमेशा टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड कि आपको 75% बोर्ड्स में आने ही चाहिए। अगर आपने 75 मार्क्स नहीं लाए तो you are not eligible for IITs. Clear? तो ये एकदम दिमाग में बना के रखना। क्यों दीपक सर?
यस, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। तो आप बताइए आगे पेपर एक्चुअली कैसे आते हैं?
तो हमारा यहाँ जेईई एडवांस का जो पेपर है वो दो पेपर आता है, तो बिल्कुल कंफ्यूजन में मत रहना कि एक पेपर कर दिया और दूसरा नहीं, दोनों ही पेपर आपको उतनी ही ताकत से लगानी है यहाँ जोर, सो that दोनों में अच्छा करो, एक अच्छा एक ख़राब किया तो काम नहीं चलेगा। दोनों ही पेपर आपके उतने ही अच्छे होने चाहिए और दोनों का ड्यूरेशन है 3 आवर्स, तो तीन तीन छः घंटे अपनी ज़िंदगी के दे देना और you will be there in IIT, right. तो याद रखना कि यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं पेपर 1 एंड पेपर 2 की, तो जनरली जो पैटर्न देखा जाता है वो कुछ इस तरीके का है। बट फिर से बता दूँ, जेईई एडवांस में कभी भी कुछ श्योर नहीं होता कि एग्जैक्ट ऐसा ही होने वाला है। तो this is all about the approximation. तो यहाँ पे जो क्वेश्चंस आते हैं वो एक होता है टाइप अपने एमसीक्यूज़ का, जिसमें अपने पास होंगे सिर्फ सिंगल करेक्ट आंसर, जिसको अगर आपने करेक्ट चूज़ किया है option, you are going to get plus three marks. अगर आपने यहाँ गलत ऑप्शन चूज़ कर लिया देन नेगेटिव मार्किंग होगी और माइनस वन मार्क। बट अगर आपने इसे चूज़ ही नहीं किया है then you are going to get zero, that means कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब जो कि मोस्ट कंफ्यूजिंग है उसके बारे में बात करते हैं, जो आता है बच्चों को अक्सर इसमें बहुत मुश्किल आती है, तो इसको ध्यान से समझना। एक एमसीक्यू टाइप का ऐसा होगा जहाँ पे आपके पास more than one option correct होंगे, वहाँ आपको क्या करना है बिल्कुल ध्यान रखना, जितने आपको करेक्ट आंसर आते हैं कॉन्फिडेंट हो तभी मार्क करना, बिकॉज यहाँ पे भी है नेगेटिव मार्किंग और सीधे के सीधे आपके माइनस टू हो जाएंगे। दैट मीन्स अगर सोचो कि आपके पास क्वेश्चन में सारे ऑप्शन करेक्ट है और आपने सारे के सारे करेक्ट ऑप्शन चूज किए, then only you are going to get plus four mark. But in case अगर आपके पास ऑप्शन यहाँ पे थे 4 सही और आपने उसमें से 3 सही किए हैं तो आपके सिर्फ 3 मार्क्स होंगे। Are you getting the point? That means अगर आपके पास 2 ऑप्शन करेक्ट है, सपोज कि क्वेश्चन में 2 ऑप्शन ही करेक्ट है बट आपने यहाँ पे 3 ऑप्शन वहाँ पे चूज़ कर लिया और एक ऑप्शन आपका गलत है, देन डायरेक्टली आपके यहाँ माइनस टू मार्क हो जाएंगे। ओके, तो जब कॉन्फिडेंट हो किसी ऑप्शन में देन आपको यहाँ चूज़ करना है, अदरवाइज लग रहा है कि आप नहीं कर सकते तो बेटर होगा कि you just leave that question. Clear? तो बिल्कुल दिमाग से खेलना है, यहाँ टाइम को एकदम अच्छे से लगाना है। और फिर बात करते हैं अपने न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप क्वेश्चन जो कि बच्चों का फेवरेट है। वाई? बिकॉज यहाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं है।
सही है तो भाई फोर मार्क्स, अगर नहीं किया, गलत किया, तब भी आपके हैं ज़ीरो मार्क्स। तो ये एकदम सेफ साइड चलना है, इस क्वेश्चन को तो छोड़ना ही मत। तो आपने देखा कि जेई एडवांस में अपने किस तरह के पैटर्न होते हैं, राइट। तो हमने JEE Mains और जेई एडवांस की पूरी कहानी देख ली है, बट इसके बारे में आप कुछ नहीं कर सकते अगर आपको सिलेबस नहीं पता है। तो अभी चलते हैं दीपक सर के साथ, जो कि हमें पूरा का पूरा सिलेबस बताने वाले हैं।
Okay, thank you Sonali ma'am. तो जैसे कि सोनाली मैम ने और आकाश सर ने आपको मेंस और एडवांस की कहानी तो बता ही दी, तो अब हम चर्चा करेंगे भाई, बात करेंगे कि इसके सिलेबस के बारे में। Maths का सिलेबस भाई थोड़ा ज़्यादा लेंदी है अगर दूसरे सब्जेक्ट की बात करें तो। तो यहाँ पे देखिए एल्जेब्रा है सबसे पहले आपका यूनिट, जिसमें बहुत सारे चैप्टर्स बनते हैं आपके। ओवरऑल आठ, सात आठ यूनिट की मैं बात कर सकता हूँ, जिसमें सेट्स, रिलेशंस एंड फंक्शंस है, ठीक है, सीक्वेंस एंड सीरीज है, और भी बहुत सारे चैप्टर्स आप देख सकते हो। लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि ये जो स्टार कर रहा हूँ इसका मतलब ये है कि यहाँ से जो क्वेश्चंस बनते हैं वो ज़्यादा बनते हैं। देख सकते हैं आप ऑलमोस्ट मेन और एडवांस में, अब ऑलमोस्ट क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि ये जो नंबर है क्वेश्चंस का वो वेरी करता है, ठीक है। अगर यहाँ पे तीन लिखा है इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ से तीन ही क्वेश्चंस आते हैं, दो क्वेश्चंस भी बन सकते हैं, लेकिन चांसेस ज़्यादा है यहाँ से क्वेश्चन बनने के, ठीक है। तो ये चैप्टर हो गया, सीक्वेंस एंड सीरीज हो गया, यहाँ से भी क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। और एक्चुअली ना ये चैप्टर से क्वेश्चन जो है वो कंबाइन करके पूछे जाते हैं एडवांस में। तो ये तो बात हो गई आपके एल्जेब्रा की। एल्जेब्रा के बाद हम देख रहे हैं कैलकुलस। अब कैलकुलस में भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर है और एक्चुअली ना कैलकुलस एक हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी ईजी है, ठीक है। उसके अंदर कंटिन्यूटी, लिमिट, डिफरेंशिएबिलिटी, ये चैप्टर की मैं बात करूं तो JEE Mains बोल लो या एडवांस बोल लो, क्वेश्चंस ज़्यादा बनते हैं, तो इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है आपके लिए। सिमिलरली इंटीग्रल कैलकुलस में भी आपका जो इंटीग्रेशन है, ठीक है, वो तीनों ही कुछ चैप्टर्स है डिफरेंट डिफरेंट, तो वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। मेंस एडवांस दोनों में ही बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। और बाकी जो बचे चैप्टर्स वो भी आपको देखना है, ऐसा नहीं है कि उनको छोड़ ही दो, ठीक है। तो कैलकुलस के बाद हम बात करेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की, ठीक है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री मतलब एक्स वाई एक्सिस ये सब ही पढ़ेंगे उसके अंदर, ठीक है, जिसमें straight line, circle, conic sections जैसे चैप्टर्स आते हैं। अब कोनिक सेक्शन ना थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं कहना चाहूँगा, क्यों? क्योंकि इसके अंदर आपको पढ़ना है पैराबोला, ठीक है, और क्या पढ़ना है हाइपरबोला, उसके साथ इलिप्स, ये सारी चीज़ें उसके अंदर आप पढ़ोगे, इसीलिए उसके जो वेटेज हैं, ठीक है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस है वो मेंस एडवांस दोनों में ही ज़्यादा है, ठीक है। Similarly vectors and three D geometry है, जिसके अंदर आप वेक्टर अलजेब्रा और भी कुछ चैप्टर्स पढ़ोगे। साथ में लास्ट जो बनते हैं आपके units, they are, uh, statistics and probability, ठीक है। स्टैट और प्रोबेबिलिटी तो मेरे हिसाब से काफ़ी ईजी होने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपके चैप्टर्स है। यहाँ पे क्वेश्चंस अगर देखो स्टैट में से एडवांस में से बहुत ही कम आते हैं। इसी के साथ साथ लास्ट बच गया आपका ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री में बस थोड़े से ही कुछ चैप्टर हैं जो आप आई थिंक नाइन्थ से ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे हो और लास्ट ट्वेल्थ तक भी पढ़ना ही है आपको। और मेंस एडवांस में मैं लास्ट हाइट एंड डिस्टेंस की बात करूँ तो कोई भी क्वेश्चंस आए सच पूछा नहीं जाता है। क्या कहते हो सोनाली मैम?
हाँ, और ये रहा अपना Maths का सिलेबस। अब बात करेंगे अपने Physics के वेटेज एंड सिलेबस के बारे में।
तो Maths के बारे में पता चल गया आपको कि क्या वेटेज है, कैसी सिलेबस रहने वाली है और क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Physics के बारे में डिस्कस करते हैं तो यहाँ पे जो पाई चार्ट हमने बनाया ना, ये JEE Mains की Physics परसेंटेज वेटेज है, मींस हर एक यूनिट से कितने परसेंट क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं या फिर प्रीवियस कुछ ईयर में पूछे गए हैं। तो इसी को देखो अगर चार्ट में, तो सबसे बड़ा पोर्शन जो है ना वो है ये 29% और एक पोर्शन आता है जो कि है 20% का, है ना। इस पोर्शन, ये दो portion the most important units है फ्रॉम Physics, अगर Physics के जेईई पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। पहले ये क्या है, ये है electricity magnetism, electricity and magnetism, जिससे मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और ये पार्ट है आपका मैकेनिक्स, मैकेनिक्स। तो इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म में कौन-कौन से चैप्टर आ गए? इलेक्ट्रोस्टैटिक आ गया, इलेक्ट्रिक करंट आ गया, मैग्नेटिक फील्ड आ गया, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी, इसमें आ गए आपको electromagnetic induction and alternating current. ये सारे मिला के इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म वाला चैप्टर कम, यूनिट कंप्लीट होता है। अब इसके अलग-अलग वेटेज क्यों नहीं बनाए हमने? क्योंकि बहुत बार मैक्सिमम क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं ना वो सारे यूनिट्स को मिला के पूछे जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ इलेक्ट्रोस्टैटिक से आपको पूछ लिया गया, ऐसा नहीं है, बट बहुत सारे यूनिट्स को, बहुत सारे चैप्टर्स को अलग-अलग मिला के पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन। तो same case goes with, uh, mechanics also. Mechanics में क्या आ जाएगी? काइनेमेटिक्स आ जाएगी आपकी, और क्या आ जाएगी? लॉज ऑफ मोशन रहते हैं, और friction, circular motion, rotational motion. तो मोर फोकस हमें करना है लॉज ऑफ मोशन और रोटेशनल मोशन से। इस दो चैप्टर से, इस दो, अ, टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला जो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर आता है हमारा, जो 10% का वेटेज रखता है ओवरऑल सिलेबस का, that is the modern Physics। इसमें क्या मिलेंगे? डुअल नेचर, हाँ वही जिसमें प्लैंक्स कांस्टेंट वगैरह पढ़ते हैं, ठीक है, डुअल नेचर आ गया। और क्या आ जाता है? एटॉम्स, न्यूक्लियाई, ठीक है। इजी चैप्टर है, स्कोरिंग चैप्टर है, इसमें से आपको लाइक मैक्सिमम क्वेश्चन आप करेक्ट कर सकते हो। फिर आता है एक ऑप्टिक्स, राइट, जो साल भर साल अपनी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करके रखती है, राइट। किसी चैप्टर से क्वेश्चन आए ना आए, ऑप्टिक्स से जरूर 2 या 3 सवाल आते ही आते हैं, ठीक है। तो ऑप्टिक्स को हमें ध्यान में रखना है, ठीक है। और बाकी के जो चैप्टर्स है जैसे कि properties of solids and liquid, ये इलास्टिसिटी और, अ, फ्लूइड्स इसमें इंक्लूडेड है, ठीक है। इससे भी अच्छे खासे सवाल पूछे जा सकते हैं, आप, आप देख सकते हैं 8% का वेटेज भी ये रखता है। तो ये था ओवरऑल। सबसे कम सवाल अगर पूछा जा रहा है तो ये फिजिकल मेजरमेंट इससे पूछा गया है। ग्रेविटेशन से भी कम, कम सवाल पूछे जाते हैं, मतलब ग्रेविटेशन बहुत ही ईजी चैप्टर है, राइट, लाइक, लेकिन ग्रेविटेशन में जो सीखोगे कंसेप्ट ये बाकी के चैप्टर्स में काम आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं एडवांस में पूछे गए Physics के सवालों में या फिर Physics का एडवांस में क्या वेटेज है। तो देखो एक बहुत ही बाकी के दो जो है जो 50% ऑफ द सिलेबस कवर कर रहे हैं वो वही है इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म और मैकेनिक्स, ठीक है। तो इसमें भी एडवांस में ही सेम लेखा जोखा है, बट एक और चीज मेजर चेंज आपको जो देखने मिलती है वो है ये 12% वेटेज रखने वाला thermodynamics and kinetic theory of gases. Mains में काफी कम वेटेज था इसका, लेकिन एडवांस में जाके इसकी वेटेज बढ़ जाती है, मतलब कि एडवांस में इससे सवाल पूछे जाते हैं। वैसे तो चैप्टर इजी है, स्कोरिंग चैप्टर है, फिर से बता रहा हूं। अब देखो इस चैप्टर से इसमें हमने क्या क्या इंक्लूड किया, इसमें हमने हीट भी इंक्लूडेड है, थर्मोडायनेमिक्स है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस है, तो और लिंक्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, है ना, लिंक्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। दूसरी अगर बात करें तो यहाँ पे भी ग्रेविटेशन की वेटेज बहुत ही कम है, ठीक है, कम सवाल पूछे जाते हैं, तो ग्रेविटेशन वैसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि ग्रेविटेशन के कॉन्सेप्ट आप दूसरे चैप्टर्स में लगा सकते हो, ठीक है, इसलिए ये पढ़ना इंपॉर्टेंट है, भले ही कम वेटेज रखे, ठीक है। फिर से देख लो ऑप्टिक्स की बात करो तो ऑप्टिक्स अगेन एडवांस में भी अपना जलवा दिखा रही है, देखो 11% का वेटेज रखती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये भी हमें कंप्लीटली स्टडी करना है, एक एक क्वेश्चन पढ़ना है। Same goes with modern physics, जैसे कि मैंने कहा था एटॉम, न्यूक्लियाई एंड एवरीथिंग और, तो ठीक है, तो ये हमने देखा, ये हमने समझा एडवांस का वेटेज को। तो ठीक है, एडवांस में देखो थर्मोडायनामिक्स ही है जो सबसे ज्यादा वेटेज रख रहा, रखता है एज कंपेयर टू मेंस का। तो ठीक है, अगर मेंस में आप थर्मोडायनामिक्स पढ़ ही लोगे तो एडवांस में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
तो हेलो बच्चों, आप सभी की इंतज़ार की घड़ियाँ यहाँ पर ख़त्म होती हैं। हम थोड़ा सा आप डिस्कशन करने वाले हैं Chemistry को लेके। Maths और Physics का तो आप देख ही चुके हो। अब JEE Mains, JEE Advance का अगर आप पेपर देना चाहते हो तो आप सबको सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, वेटेज पता होना चाहिए आप सभी को, चैप्टर कैसे आता है वो पता होना चाहिए। तो थोड़ा सा अपन उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। कुछ चंद मिनट लगेंगे इसमें डिस्कशन करने में और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आप सभी के लिए, ठीक है। तो देखो मेन्स में क्या क्या आता है, ठीक, क्या क्या आता है सर?
देखो मेंस में सबसे पहले हम लोग वेटेज ही देख लेंगे। अब Chemistry तो आप सभी को पता है कि क्या भाई तीन सेक्शंस में डिवाइडेड है सिंपली, ओके, ज़्यादा मचमच नहीं है दिमाग में, फिजिकल है, इनऑर्गेनिक है, ऑर्गेनिक है, करेक्ट। तो अब हम लोग ने जब एनालिसिस किया प्रीवियस पाँच साल के क्वेश्चन पेपर्स का, तो हमको क्या पता चला कि भाई साहब हमारे फिजिकल Chemistry से कुछ थर्टी टू परसेंट के आसपास क्वेश्चन आ रहे हैं, ऑर्गेनिक से थर्टी एट परसेंट के आसपास और इनऑर्गेनिक से थर्टी परसेंट के आसपास। मतलब कुल मिला के यही है कि कोई भी सेक्शन कम या फिर ज़्यादा नहीं है, ओके। थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ हो रहा है सेक्शंस में वेटेज का परसेंटेज, पर यही हम लोग को दर्शाता है कि भाई कोई भी सेक्शन ना कम है ना ज़्यादा है, ओके। और क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चंस भी हम लोग ने ऐसे देखे हैं कि जिसमें आके उठ के फिजिकल Chemistry के कोई टॉपिक को लेके बाद में डायरेक्टली इनऑर्गेनिक Chemistry में जाते हैं या फिर ऑर्गेनिक Chemistry में भी घुस जाता है क्वेश्चंस, ओके। तो चलो वो सब मैं बताऊंगा आपको। पहले हम लोग एक बार सेक्शन वाइज वेटेज देख लिए, उसके बाद हम लोग फिजिकल Chemistry का सिलेबस एक बार गो थ्रू कर लेते हैं और फटाफट मैं आपको बता देता हूँ कि कौन से टॉपिक्स जो है वो थोड़े से ज़्यादा उनके ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ओके। तो वो सिलेबस वाइज थोड़े बहुत ज़्यादा वेटेज के वाइज थोड़े बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है, फिर स्टेट्स ऑफ मैटर है, atomic structure, chemical bonding, thermodynamic solution, equilibrium, redox और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, काइनेटिक्स और सरफेस केमिस्ट्री। अब इनमें ये, ये जो चैप्टर्स है, बॉन्डिंग का चैप्टर, ओके, और इक्विलिब्रियम का चैप्टर, इनसे कई ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं मेंस में, ओके। अब इसके अलावा ऐसा है कि सर कि भाई बाकी के चैप्टर्स सर इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल नहीं। ये यहाँ पर ये दो चैप्टर्स, ये दो चैप्टर्स, ओके, और ये लास्ट के ये दो रिडॉक्स और केमिकल काइनेटिक्स, इनसे भी अच्छे खासे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पर आपको बताने के लिए ये भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। तो ये रहा फिजिकल का। उसके बाद इनऑर्गेनिक में, अब इन लोग का पूछने का पैटर्न ऐसा है क्वेश्चंस का कि इनका फेवरेट तो बॉस पी ब्लॉक है, ओके, इसी को डर के बच्चे भाग जाते हैं, पर यही बहुत ज़्यादा फेवरेट है इनका। और इससे भी ज़्यादा फेवरेट है उनका कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं इससे, बहुत सारे, तो गलती से भी इनको भूलना नहीं है, ओके। अब इसके अलावा ये जो दो ब्लॉक्स के चैप्टर्स है बस, एस ब्लॉक और डी एन एफ ब्लॉक, इनसे भी कई ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, ओके। चलो, और ऑर्गेनिक की बात करें तो आपको तो पता ही है ऑर्गेनिक का मेजर चंक कहाँ पे है, ये चार chapters, okay, hydrocarbons, organic compounds containing halogens, oxygen और नाइट्रोजन, ओके। पर अब इसमें भी इस चैप्टर से, हाइड्रोकार्बन से और हमारे ऑक्सीजन वाले चैप्टर से बहुत क्वेश्चंस पूछते हैं लोग, ओके। वैसे तो अब इन क्वेश्चन, इन चैप्टर्स के क्वेश्चन को आंसर करना है तो आपको ये वाला भी चैप्टर पता होना चाहिए, तो वो इंटरलिंक्ड है पूरा का पूरा चंक। उसके अलावा अब ये हैलोजन वाला चैप्टर जो है, ये बायोमोलिक्यूल्स वाला चैप्टर जो है, ओके, या फिर ये, ये जो नाइट्रोजन वाला चैप्टर है, ओके, इनसे भी कई ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। मतलब इन शॉर्ट ये देखो, hydrocarbons, organic compounds containing oxygen, halogen, nitrogen और बायोमोलिक्यूल्स, ये आप पकड़ लो कि ये भाई तीन चार चैप्टर्स है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ओके। तो अब ये सारा कुल मिला के आपको तो पता ही है कि क्या हो रहा है मेंस में। अब मैंने आपको बता दिया कि कौन से कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है, पर आपको तो पता है ना कि मेंस भले निकाल लो आप अच्छे से, एडवांस में अगर केमिस्ट्री की तैयारी ऊपर नीचे हो गई तो बाकायदा आपको आईआईटी तो मिल जाएगा, अच्छा मतलब आईआईटी तो मिल जाएगा, पर अच्छे आईआईटी के लिए कंपटीशन जब आती है तब आएगी बात एडवांस की। क्यों सर, मैं सही कह रहा हूँ?
हाँ, अब अगर अपन उम्मीद कर रहे हैं कि अपन जेई देना है सीधा, तो आप JEE Mains देखे तो तुम चुप हो नहीं जाओगे, है कि नहीं? एडवांस तो तुम्हें देना ही पड़ेगा, एडवांस अच्छे कॉलेज के लिए देना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि हर कोई को देना ज़रूरी है, ठीक है। तो जेई एडवांस का क्या सीन होता है भाई, यहाँ पर 33% आपका ऑर्गेनिक हो जाता है, 38% फिजिकल केमिस्ट्री हो जाता है और आपका जो 29% है वो आपका इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री होता है, ठीक है। लेकिन जैसा कि सर ने अभी बताया था मेन्स को लेके कि कोई भी आपका ऐसा नहीं है कि इनऑर्गेनिक को ज़्यादा पढ़ो, फिजिकल को ज़्यादा पढ़ो या फिर ऑर्गेनिक को ज़्यादा पढ़ो, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि अब अपन बात कर रहे हैं बेटा एडवांस की, ठीक है। तो एडवांस में देखो सीन क्या है, यहाँ पर फिजिकल, अ, जो केमिस्ट्री है यहाँ पर आपके टॉपिक तो सब सेम रहेंगे, लेकिन कुछ जो क्वेश्चंस हैं वो कैसे आते हैं। सबसे ज़्यादा आपका थर्मोडायनामिक्स से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन थर्मोडायनामिक्स से आएंगे आपके, इक्विलिब्रियम से वो थोड़े क्वेश्चंस पूछ लेता है, और आपका ये केमिकल काइनेटिक, ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से आते हैं आपके, ठीक है। चैप्टर सब सेम रहेंगे, ठीक। अब ये जो आपका एनालिसिस है ये ज़रूरी नहीं कि हर बार ही सेम रहे, है ना, वो उधर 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 तो कर सकता है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि हर सेक्शन को आपको बहुत अच्छे से करना है, ठीक। चलो, तो ये अपनी बात हो गई थी फिजिकल Chemistry को लेके। अब चैप्टर तो आपको सर बता ही चुके हैं कौन कौन से हैं। इनऑर्गेनिक Chemistry में आपका ये सब है। सबसे मेन जो कि मेंस में बताया था अभी सर ने कि पी ब्लॉक जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। पी ब्लॉक से बहुत सारे क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ठीक है, ये बात याद रखना। चलो, और कोऑर्डिनेशन Chemistry में ज़्यादातर वो आपसे आईयूपैक पूछेगा मेंस में, एडवांस में आपसे वो ज़्यादातर ऐसे नहीं पूछेगा कि नेम बता दो, आईयूपीएसी नेम बता दो, एडवांस लेवल है भाई वो। क्लियर, समझ में आ गया। अब यहाँ पर देखो जो डी एन एफ ब्लॉक है उससे कुछ कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं, है ना। और आपका यहाँ पे पीरियडिसिटी से भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछता है, सिर्फ ये पूछेगा रिलेशन बता दो। सबसे पहले देखो, अगर आप मैं बात करूं एडवांस में तो वो क्या करता है, जैसा अभी बताया था ना सर ने कि इनऑर्गेनिक से जाएगा फिजिकल पे, फिर ऑर्गेनिक की एक रिएक्शन पूछ लेगा तुमसे, तो वो यहाँ पे बहुत घुमाता है, ठीक है। तो आपको जो मेन है भी ये भी पता होने चाहिए क्या ऑर्गेनिक। कभी कभी देखो क्वेश्चन क्या होता है, जैसे कि हम और अ, सर अभी जब एनालिसिस कर रहे थे तो आपको कुछ बिना आप रिएक्शन करे आप उस क्वेश्चन को आगे ही नहीं बढ़ सकते। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ कि उसने एक रिएक्शन कराई और ये बोला कि रिएक्टेंट का मोल इतना है और प्रोडक्ट का मोल इतना है, ठीक है। तो अगर आपको रिएक्टेंट और प्रोडक्ट बनाते ही नहीं बने तो फिर तो क्वेश्चन गया ना, ठीक है। तो ऑर्गेनिक Chemistry बहुत ज़्यादा मेजर रोल रखता है, ऐसा मैं बोलना चाहता हूँ, लेकिन क्योंकि थर्टी थर्टी परसेंट सब कुछ है तो मैं नहीं बोलूँगा, ठीक है। मेन जो है आपका, ये जो सर ने आपको बताया ये सबसे ज़्यादा मेन है। और बायोमोलिक्यूल और Chemistry इन एवरीडे लाइफ से आपका जो ड्रग्स के ऊपर है उनके बारे में बहुत सारे रिपीटेटिव क्वेश्चन आए हैं, जैसे क्लोरमफेनिकॉल वगैरह हो गया, ये एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, इनसे बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं। तो यही था आपका क्या एडवांस को लेके। मिक्स क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं और आप ऑर्गेनिक Chemistry कर रहे हैं अगर, तो रिएजेंट जो हैं जैसे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड हो गया या फिर जो भी हो गया आपका, ठीक है, जितना भी आपको N A B H four हो गया, इन सबको आपको बहुत अच्छे से करना है, समझ में आ गया। और रिएक्शंस जो हैं, नेम रिएक्शन से भी बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, ठीक। और मेजर चीज़ सर, जैसे कि मैं सर को ही बुलाना चाहूँगा, सर अपन सभी जानते ही हैं कि Chemistry जो है ये आपका नंबर इधर उधर कर सकता है।
करेक्ट करेक्ट
सिलेक्शन आपका, अगर आप कहीं एक आईआईटी में जा रहे थे जो टॉप पे है, ठीक है, आप हो सकता है कि 10 के नीचे आ जाओ, हो सकता 3 पे आओ, हो सकता 15 पे आओ।
करेक्ट, दस के नीचे आ जाएंगे।
तो Chemistry जो है मैं आपसे बोलूँगा काफ़ी ईजी होता है वैसे तो, ठीक है, लॉजिकल होता है, इतना नहीं घुमा पाता वो, हाँ पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, इतना नहीं घुमा पाता जैसे Physics में आपको घुमा सकता है, Maths में तो आप सभी जानती कि जेई का लेवल क्या होता है, ठीक, हाँ बिल्कुल।
करेक्ट, पढ़ना पड़ेगा बहुत, पर पता होगा तो क्वेश्चंस फटाफट बन जाएंगे।
तो आपको कॉन्सेप्चुअल चलना है, हमको थोड़ा फॉलो करते रहना है आप सभी को, ठीक है। इस बार हम लोग ट्राई करेंगे कि ट्राई नहीं करेंगे, बिल्कुल मैं आपसे बोलता हूँ कि जब हम कॉन्सेप्ट कराएंगे उसके साथ न्यूमेरिकल कराएंगे कि भैया आपका लॉजिक जो है कॉन्सेप्ट लगता कैसे है, ठीक है।
करेक्ट करेक्ट, क्योंकि एडवांस में कई सारे एक सेक्शन, एक सेक्शन ऐसा आता ही है कि जिसमें न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं।
तो बिल्कुल
मतलब न्यूमेरिकल बेस्ड मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू बेस्ड, हमें कैलकुलेट करके एग्जैक्ट करेक्ट न्यूमेरिकल वैल्यू डालनी होती है। गलत डाल दिया तो पूरा जीरो हो गया, सही डालोगे तो ही तीन मार्क्स तो ही चार मार्क्स मिलेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, और वो ऑप्शन भी आपको ऐसे देगा,
ऐसे ऑप्शंस भी नहीं, ऑप्शंस मतलब होते ही नहीं है उसमें न्यूमेरिकल वैल्यू में।
हाँ, और ऑप्शन ऐसे देगा कि आपको लगेगा ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, डी भी सही है, तो <laughs> ये तो
ये, ये सर बोल रहे हैं एमएसक्यू के बारे में कि यहाँ पर ऐसी मल्टीपल सिलेक्ट क्वेश्चंस में मल्टीपल ऑप्शंस करेक्ट होते हैं, तो उसमें भी आपको लगेगा कि क्या हो रहा है हमारे साथ।
हाँ बिल्कुल। तो बस थोड़ा सा अपना क्लियर रखें विज़न कि करना क्या है, ठीक है। टाइम को वेस्ट ना करें, सही टाइम को यूज़ करें, यूटिलाइज करें उसको, ठीक है। और जुड़े रहें हम सभी के साथ, हम सभी आपके साथ जुड़ने वाले हैं। लाइव क्लासेस तो होंगी ही होंगी, मस्त प्रैक्टिस जो क्वेश्चन है जैसा आप सभी को पता ही है वो सब अपना साथ में ही होने वाला है ना सर।
Correct, correct, correct.
तो मस्त हम भी मेहनत करेंगे, आप भी मेहनत करो, जुड़े रहो हमारे साथ। बाकी फिर आप सभी को पता है LearnoHub FREEhaiParBESThai, और ऑल द बेस्ट आप सभी को, आप सब तैयारी कर रहे हैं। Thank you.
Thank you.
See you there at LearnoHub for JEE pe Jeet series. Thank you everyone for being with us.
Thank you everyone for being with us.